हेलो दोस्तों, आज की वीडियो थोड़ी सी अलग होने वाली है। इस वीडियो में हम फटाफट से डाइव इन करेंगे आज की जो जॉब अपडेट है DAE यानी डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, यहाँ पे जो है परमानेंट जॉब रहने वाली है। गेट स्कोर की टेंशन बिल्कुल भी मत लेना और काफ़ी कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे Management Trainee की पोस्ट है। अब जैसे ही आप यहाँ पे नोटिफिकेशन देखोगे तो यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट डेट्स का एक सेक्शन दिया हुआ है। अब इसमें स्टार्टिंग डेट जो है ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई दी हुई है और लास्ट डेट जो है ट्वेंटी अगस्त दी हुई है। अब यहाँ पे अगर एग्जाम की बात करूँ तो यहाँ पे फोर्थ वीक ऑफ सितंबर या फिर फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में यहाँ पे आपकी जो है रिटन एग्जाम होगी। अब नंबर ऑफ पोस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भाई थर्टी फाइव वैकेंसीज होने वाली है और इंजीनियर्स के लिए यहाँ पे मैकेनिकल, माइनिंग, इलेक्ट्रिकल, केमिकल और मिनरल में यहाँ पे पोस्ट होने वाली है और इंजीनियर्स के अलावा यहाँ पे एचआर और फाइनेंस में भी पोस्ट है। सो, इसका मतलब यही हुआ कि अगर आप ये डिसिप्लिन से बिलोंग करते हो तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और अगर आप यहाँ से वीडियो छोड़ रहे हो तो आप जो है हमारा talk with Abdul YouTube channel search करके यहाँ पे और भी वीडियोस देख सकते हो। हो सकता है आप किसी में एलिजिबल हो, वहाँ पे अपॉर्चुनिटी भी आपको पसंद आए और सारी चीज़ें साथ में सिंक हो, तो ज़रूर से चेक कर लेना। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे स्टाइपेंड या फिर पे स्केल की। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कि Management Trainee का जो पीरियड होगा वहाँ पे आपको फिफ्टी सेवन थाउजेंड दिया जाएगा एज अ स्टाइपेंड। अब ये यूजुअली यहाँ पे जो है एक साल का होता है, उसके बाद जो है आपको पोस्ट दी जाती है। अब जैसे ही यहाँ पे आपकी पोस्टिंग हो जाती है तो आपकी जो है C T C thirteen point twenty five lakhs per annum के अराउंड वेरी करेगी और इसमें जो है पी आर पी यानी परफॉर्मेंस रिलेटेड पे जो होगा, जो बोनसेस होंगे वो सब इसमें इंक्लूडेड नहीं है। इसके बाद जो है यहाँ पे कैटेगरी वाइज ब्रेकडाउन दिया हुआ है, आप जरूर से इसको चेक कर सकते हो। और अगर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन ईयर्स एज दी हुई है। इसके बाद जो है दो और सेक्शन दिए हुए हैं, रिलैक्सेशन इन एज लिमिट और सुटेबिलिटी ऑफ पोस्ट, ये आप एक बार गो थ्रू कर सकते हो। इसके बाद जो है यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सेक्शन दिया हुआ है क्वालिफिकेशन एंड Eligibility Criteria के बारे में। अब यहाँ पे इंजीनियर्स के लिए अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अगर आपने बीई, बीटेक या फिर इससे इक्विवेलेंट कोई भी आपके पास डिग्री है तो आप जो है यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। अब बात करें हम एचआर की तो यहाँ पे जो है इन्होंने कहा है कि two years full time post graduate degree आपके पास ये होनी चाहिए या फिर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इन सब्जेक्ट्स के अंदर। यहाँ पे इन्होंने और एक चीज़ लिखी है कि अगर आपके पास लॉ के अंदर डिग्री है तो आप मोर डिजायरेबल होंगे। अब फाइनेंस की बात करें तो यहाँ पे आप होने चाहिए सी ए, सी एम ए या फिर आपने बी कॉम किया हुआ है या फिर एम बी ए किया हुआ है फाइनेंस के अंदर। उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे यहाँ पे जो है डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद जो है इन्होंने ब्रांचेस के बारे में बताया कि भाई अगर आप मैकेनिकल में आते हो तो ये सब ब्रांचेस है और इलेक्ट्रिकल में भी काफ़ी सारी ब्रांचेस है, बाकी तीनों में जो है एक एक ब्रांच ही है। तो ये एक बार से ज़रूर से चेक कर लेना। और नीचे इन्होंने कहा है कि आपके जो पासिंग परसेंटेज होने चाहिए वो सिक्सटी परसेंट के अराउंड होने चाहिए और अगर आप एस सी या फिर एस टी कैटेगरी में आते हो तो यहाँ पे जो है आपका फिफ्टी फाइव परसेंट भी वर्क करेगा। इसके बाद जो है थोड़े बहुत और भी पॉइंट्स दिए हुए हैं, जैसे कि fifty nine point nine परसेंटेज भी यहाँ पे 60 परसेंट में काउंट नहीं होगा, यानी 0.1 परसेंटेज का भी अगर फर्क होगा तो ये काउंट नहीं होगा। ऐसे थोड़े और पॉइंट्स है इसके रिलेटेड, तो आप ज़रूर से इसको एक बार गो थ्रू कर सकते हो। अब नेक्स्ट जो है यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस बताया गया है। अब यहाँ पे जो है सबसे पहले आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। अब इसमें दो पेपर्स हैं, हंड्रेड ऑब्जेक्टिव का एक होगा जिसमें प्रोफेशनल नॉलेज के बारे में पूछा जाएगा, एंड सेकेंड पेपर जो है फिफ्टी ऑब्जेक्टिव का, वो जो है general awareness, reasoning, general English and multiple, इसमें जो है आपको आंसर्स या फिर मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे। और इसी के साथ जो है यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी होगी 0.25 मार्क्स की अगर आपका कोई भी क्वेश्चन गलत जाता है, और अगर आप अटेम्प्ट नहीं करते हो कोई भी क्वेश्चन तो उसका मार्क्स जो है यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। सो, इसके बाद का जो नेक्स्ट स्टेप है पर्सनल इंटरव्यू, उसमें जाने के लिए आपको कम से कम 40 मार्क्स चाहिए होंगे मिनिमम, और अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी में हो तो यहाँ पे जो है आपको मिनिमम 30 मार्क्स चाहिए होंगे। अब एग्जाम सेंटर्स की बात करें तो कुछ किए गुने चुने ही यहाँ पे एग्जाम सेंटर्स रहने वाले हैं। अब यहाँ पे इन्होंने कहा है कि आपको कोई भी दो चूज़ करने हैं तो भाई ध्यान से चूज़ करना, क्योंकि ये जो है यही दो लोकेशन पे आपको एग्जाम देना होगा, ये बाद में चेंज नहीं हो सकता है। सो, इसके बाद जो है आपका इंटरव्यू प्रोसेस चालू होगा और इसी तरह से जो पूरा आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कंटिन्यू होगा। आप ज़रूर से इसको एक बार चेक कर सकते हो सिलेक्शन प्रोसेस को। सो, अगर यहाँ पे आप सिलेक्टेड हो जाते हो तो भाई यहाँ पे जो है आपको तीन साल का कंपनी के साथ यहाँ पे बॉन्ड भी साइन करना होगा। यहाँ पे जो है और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है एप्लीकेशन फ़ी। तो अगर आप S C S T special category से हो या फिर आप एक वुमेन हो तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फ़ी नहीं भरनी होगी, वरना यहाँ पे जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे करनी होगी। इसके बाद जो है लास्ट में यहाँ पे हाउ टू अप्लाई का पूरा एक सेक्शन दिया हुआ है कि आपको अप्लाई कैसे करना है, तो ज़रूर से इसको एक बार चेक कर लेना। सो ये थी भाई आज की जॉब अपडेट। आज की वीडियो आपको थोड़ी सी अलग भी लगी होगी, तो ये हमने शॉर्ट एंड क्रिस्प रखने की कोशिश की है। तो आप ज़रूर से हमें बताना कि आप और ऐसी वीडियोज़ देखना चाहते हो या पूरी इन डिटेल देखना चाहते हो, यानी हर चीज़ हम डिस्कस करें या फिर आपको एक इंट्रोडक्शन मिल जाए। सो कमेंट करके ज़रूर से बताना। और हमेशा की तरह आपको डिस्क्रिप्शन में डिटेल आर्टिकल की लिंक मिल जाएगी, ऑफिशियल Job Notification की भी लिंक मिल जाएगी, सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो इसी नोट पर इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।